नमस्कार दोस्तों, MP online CSC business training के इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूं, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं। आधार से संबंधित बहुत सारे लोगों को ये जानकारी नहीं है कि नए आधार बनना अब जो सेंटर थे जो हर शहर में बनते थे वो बंद हो चुके हैं और इसका प्रूफ क्या है आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो आज के वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, बहुत कुछ नॉलेज, बहुत कुछ जानकारी आपको मिलने वाली है। आपके घर के आसपास कहीं ना कहीं कोई ना कोई आधार सेंटर होगा। सेंटर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है जहां पर केवल डेमोग्राफिक अपडेट किया जाता है, एक होता है जहां पर नए आधार कार्ड भी बनाए जा सकते हैं। आपके आसपास नए आधार कार्ड बनाने के लिए जो सेंटर था अब वो आपको नहीं मिल पाएगा। वो कहां मिलेगा, कौन से शहर पे आप नया आधार कार्ड बनवा पाएंगे, उसके बारे में जानकारी आज मैं देने वाला हूं। तो ये जो वेबसाइट है ये है आधार की वेबसाइट। आधार की वेबसाइट पे जाने के बाद आपको जाना है माय आधार ऑप्शन पे। यहां पर जाने के बाद आपको जाना है बुक एंड अपॉइंटमेंट में। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, यहां पर जाने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन ओपन होकर जाता है बुक एंड अपॉइंटमेंट, और इसमें लिखा हुआ है fresh Aadhaar enrolment, name update, address update, mobile number, email, date of birth, gender, biometric, ये सारी चीज आप अपडेट कराना चाहते हैं तो उसके लिए आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। लेकिन जब आप नीचे की तरफ आएंगे, सिलेक्ट सिटी और लोकेशन, यहां पर जब आप जाएंगे तो यहां पर आपको बहुत सारे ऐसे शहर है जहां नाम आपको नहीं मिलने वाला। जैसे अगर आप हम यहां से जबलपुर ही सर्च करते हैं तो आपको इस लिस्ट में जबलपुर का नाम नहीं मिलेगा। इसका मतलब जबलपुर में यहां पर ये लिस्ट में नाम ही नहीं दिया गया है। अब यहां पर आप देखेंगे इसका book proceed to book appointment, लेकिन यहां पर आपका शहर का नाम आपको दिखाई नहीं देगा। इसके लिए आपको जाना है नीचे book an appointment as registrar run Aadhaar Seva Kendra. तो इसमें हम प्रोसीड टू बुक अपॉइंटमेंट में क्लिक करेंगे। जैसे यहां पर जाएंगे एक नया पोर्टल आपके सामने ओपन हो जाएगा। इस पोर्टल पे आपको अपने मोबाइल नंबर के माध्यम से इसे लॉगिन कर लेना है। मोबाइल नंबर डालेंगे, यहां पर कैप्चा डालेंगे, इसे सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। एक आधार ओटीपी आपके मोबाइल पर आ जाएगा। इसे हम करेंगे सबमिट ओटीपी एंड प्रोसीड। यहां करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन दिख रहे हैं, न्यू एनरोलमेंट या अपडेट आधार। अपडेट आधार पे क्लिक करेंगे। यहां पर जाने के बाद आपको अपना नाम जैसा कि आपके आधार में लिखा हुआ है वो यहां पर टाइप करना है। उसके बाद यहां पर आपको अपना आधार नंबर जो है वो यहां पर सही सही टाइप करना है। इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहां पे लिखा हुआ है what do you want to update, आपको क्या अपडेट करना है। तो अगर आप फोटो अपडेट करना चाहते हैं तो आपको बायोमेट्रिक ऑप्शन को सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद अगर 18 वर्ष से कम है तो इसको चेक करें, अदरवाइज डायरेक्ट प्रोसीड बटन पे क्लिक करें, ओके बटन पे क्लिक करें। यहां पर क्लिक करने के बाद आप डिटेल आपकी दिखाई देगी, इसे सेव एंड प्रोसीड करेंगे। सेव एंड प्रोसीड करने के बाद यहां पर अपडेट डिटेल में चेक बॉक्स पे आपको चेक करना है, सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपका एक अपॉइंटमेंट आईडी जनरेट हो गई। अब आपको यहां पर बुक अपॉइंटमेंट में क्लिक करना है। बुक अपॉइंटमेंट में क्लिक करने के बाद आपको यहां पर आपके आसपास सेंटर का नाम सर्च करना है। अगर नहीं मिलता तो आप यहाँ पर अपने सेंटर को अपने पिन कोड के माध्यम से भी सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस पोर्टल पे जाने के बाद आपको आपका आसपास का एनरोलमेंट सेंटर जो है उसे सर्च करना है, जिसे आप तीन प्रकार से सर्च कर सकते हैं। यदि आपके आसपास किसी एनरोलमेंट सेंटर का नाम आपको पता है तो आप यहाँ पर नाम के माध्यम से सर्च कर सकते हैं, या आपके एरिया के पिन कोड के माध्यम से, या आप अपना डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, पोस्ट ऑफिस और विलेज को सिलेक्ट करके भी आप इस प्रकार से इसे सर्च कर सकते हैं। सर्च करने के बाद आपके सामने एनरोलमेंट सेंटर इस प्रकार से दिखाई देगा, जहां पर आपको बुक अपॉइंटमेंट ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहां पर जाने के बाद जिस डेट पर और जिस टाइम स्लॉट पर आप इसे बुक करना चाहते हैं उस टाइम स्लॉट पर, उस डेट पर आप इसे बुक कर सकते हैं। तो यहां पर इस प्रकार से डिटेल आएगी, इसे सिलेक्ट करके सबमिट कर दें और जो समय और जो डेट आपने चुना है उस डेट और उस समय पर उस जगह पर आपको पहुंच जाना है, ताकि आप आसानी से अपने आधार पे अपडेशन कर सकें।